जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. भारतीय थल सेना Project Udbhav के साथ भारत के प्राचीन वार परंपराओं को, युद्ध परंपरा, युद्ध कौशल को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही है और अब यह युद्ध परंपराएं भारतीय थल सेना के वॉर strategy में जल्द ही शामिल होंगी। तो Project Udbhav क्या है उसको हम आज जानेंगे। हम सभी जानते हैं कि भारतीय थल सेना अपने आप को आधुनिक बनाती जा रही है, लेकिन आधुनिकता में अब भारतीय सेना का Project Udbhav आ गया है। Project Udbhav से रिलेटेड अभी हाल ही में एक काफी इंपॉर्टेंट मीटिंग डिस्कशन किया गया था और इसमें यह कहा गया था भारत के जो एंशिएंट वॉर कल्चर हैं, एडमिनिस्ट्रेशन है, उनको हम भारतीय थल सेना में कैसे आत्म कर सकें, इस पर काफी बड़ी डिस्कशन की गई, जिसमें wisdom in statecraft, strategy, diplomacy और warfare स्किल को कैसे हम फ्यूचर warfare में इंडक्ट करके सेनाओं को कैसे मजबूत कर सकें। इसीलिए Project Udbhav की शुरुआत आर्मी के द्वारा की गई है, जिससे कि हम भारत के हेरिटेज को, जो कि statecraft और स्ट्रेटेजिक इशू से रिलेटेड है, उसको हम फिर से रिडिस्कवर कर सकें। और पुराने समय में, प्राचीन काल में जो भी युद्ध कला नीति और शासन कुशलता अपनाई जाती थी, उसको भारतीय थल सेना कैसे आपकी सीख सके, क्योंकि भारत के इतिहास विश्व का सबसे प्राचीनतम सभ्यता और इतिहास है और इस सभ्यता इतिहास को लेकर भारत आगे बढ़ रहा है। अभी हाल ही में Indian Army के द्वारा United Services Institution of India Army Training Command के बीच में एक हाइब्रिड सेमिनार कंडक्ट हुआ था, जिसका title evaluation of Indian military system, war fighting and strategic thought, current research in the field and way forward रखा गया था। और इस प्रोजेक्ट के तहत जो है हमारे इंटरेस्ट और सपोर्ट को गार्नर किया गया। वहीं पर ये सभी क्वेश्चंस पूछे गए कि ये जो डीप रूटेड स्ट्रेटेजिक कॉन्सेप्ट हैं वो किस प्रकार से मॉडर्न और फ्यूचर कॉन्फ्लिक्ट्स में सहायता प्रदान कर पाएंगे। तो अब देखना यह होगा कि जो प्रा-, प्राचीनतम युद्ध कला कौशल था वो Indian Army उसको कैसे आत्मसात कर पाएगी, क्योंकि अभी तो हम देख रहे हैं पहले युद्ध आपका घोड़े हाथी पर लड़ा जाता था, समतल <laughs> मैदानों पर लड़ा जाता था, लेकिन अब तो काफी डायमेंशंस चेंज है। तो क्या-क्या चीजें हम पिछले से, आ, पिछले सभ्यता संस्कृति से लेंगे और वो कैसे हमारे सेना के स्ट्रेटेजिक warfare में महत्व स्थापित कर पाएंगे, ये देखना होगा। और इसकी डिस्कशन स्टार्ट हो चुकी है, कई वेटरन्स ने इस पर जो है अपने सवाल भी उठाए हैं। वहीं पर कहा गया है कि this initiative aligns with the government directive to Modernize and shed vestiges of the colonial era in the armed forces. Colonial era, era को तो धीरे धीरे खत्म किया ही जा रहा है और हम अपने प्राचीन व्यवस्थाओं को कैसे फिर से इसमें ले आ पाएं। इस Project Udbhav की शुरुआत वैसे तो 2021 से आपकी स्टार्ट कर दी गई थी और इसमें 75 ऐप रोम्स आपके लोकेटेड हैं, जहां पर Ancient Texts से माध्यम से हम अपने स्ट्रेटेजिक हेरिटेज को फिर से पुनः प्राप्त कर पाएं। रिसेंट टाइम में जो सेमिनार्स आपके हो रहे हैं उसमें ये कहा जा रहा है कि जो Ancient Texts हैं जो कि फोर्थ से लेकर एट्थ सेंचुरी तक हैं, उनमें जो महान व्यक्तित्व हैं जैसे कि कौटिल्य, कामंदक, कुराल, उनके नीतियों पर हम चर्चा करें, उनको पढ़ें, उनको जानें और जो भी इंपॉर्टेंट चीज है उसको हम सेना में आपका इंडक्ट करते चले जाएं। तो ये काफी बड़ा बदलाव अगर ऐसा होगा तो आने वाले समय में देखा जाएगा। और इस Project Udbhav के साथ जो है सीरीज ऑफ एंगेजमेंट कंडक्ट किए जा रहे हैं। इंडियन मिलिट्री हेरिटेज फेस्टिवल भी आपका अक्टूबर 21-22 को आपका शेड्यूल किया जाएगा, जिसमें सभी हमारे कमांडर्स इसमें शामिल होंगे और हम एक साथ मिलकर इसको आगे बढ़ा पाएंगे। आपका राय क्या है Project Udbhav को लेकर, आप सभी कमेंट बॉक्स में भी बताते जाइए। आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट अपने रिटन और SSB Interview की प्रिपरेशन SSBCrackExams के ऑनलाइन कोर्स में जुड़कर जरूर करें। वॉरियर 10 कोड का यूज कर लें, जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट मिलता जाएगा। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।